यहां है आंदी पट्टी और तेनी के बीच में 120 किलोमीटर प्रतिगंटे की रफ्तार पर हो रहा स्पीड ट्राइल मद्रई डिवीजन के तहट आने वाले इस इलाके में 17 किलोमीटर का ट्रेलवे ट्रैक ब्राड गेज में बदल दिया गया है जिसके बाद सेंट्रल सर्किल के सियारेस मनोज अरोडा ने निरिक्षण किया यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये ट्रेन बड़ी तेजी से आगे बढ़ती चली जा रही है ये है सजा धजा इंजन ये इंजन स्पीड ट्राइल के लिए सजाया गया है दरसल पूर्वत्तर रेलवे के सियारेस मुहम्मद लतीफ खान यहाँ पर इजजत नगर्ज डिवीजन के तहत इलेक्ट्रिफाइड रामपुर लालकुवा रेल सेक्षन का निरिक्षण कर रहे हैं सियारेस ने लालकुवा से रामपुर तक ट्रेन की गति का निरिक्षण किया अब इस रेल सेक्षन पर बिजली से चलने वाली रेल गाडियां तेज स्पीड पर चल सकेंगी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से CRS मुहम्मद लतीव खान पूरे इलाके का निरिक्षण कर रहे हैं खास बात यह है जब भी कोई नया ट्रैक एलेक्ट्रिफाइड होता है तो उसके बाद CRS सेंसन जरूरी होता है CRS तमाम चीज़ों को देखता है और उसके बाद अपनी राय देता है CRS रिपोर्ट के बाद इस पूरे सेक्षन को ओपन कर दिया जाता है भारती रेल्वे ने डोर टू डोर पार्सल सेवा सुरू कर दी है यह सेवा भारती पोश्ट के साथ मिलकर की गई है 31 मार्च को यह सेवा सूरत रेल्वे स्टेशन से सुरू की गई है आने वाले दिनों में देश के दूसरे रेल्वे स्टेशनों से इस सेवा को तेजी से सुरू कर दिया जाएगा इस सेवा का नाम रेल पोश्ट गतिसक्ती एक्स्प्रेस रखा गया है पोश्ट विभाग और रेलवे के बीच बहतर तालमेल के साथ ये सेवा सुरू की गई है आने वाले दिनों में तमाम जगों के लिए ये सेवा अबलेबिल होगी और कहीं न कहीं ये दिखाती है कि जब दो डिपार्टमेंट आपस में मिल जाते हैं तो उसके नतीजे काफी बहतरीन होते हैं